चुनावी ताना बाना पूरी तरह से बुन लिया गया है। बस वक्त है वोटिंग का और इंतजार है परिणामों का। 2024 चुनाव में BJP के तीन मुख्य टारगेट हैं। एक, पचास फीसदी से ज्यादा वोट शेयर हासिल करना, स्ट्राइक रेट बढ़ाकर अस्सी फीसदी तक करना और एनडीए को 400 से ज्यादा सीटें हासिल कराना है। सीटों के बंटवारे को लेकर, सीटें आगे पीछे करने को लेकर तमाम दावपेच खेलने की पूरी तैयारी यहां पर भाजपा ने कर ली है। भारत एट नाइन देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। 2024 लोकसभा चुनाव में महज कुछ ही दिनों का समय बचा है। चुनावी ताना बाना पूरी तरह से बुन लिया गया है। बस वक्त है वोटिंग का और इंतजार है परिणामों का। 2024 लोकसभा चुनाव में इस बार भारतीय जनता पार्टी 2014 और 2019 से भी बड़ी जीत हासिल करने का सपना देख रही है और इस सपने को हकीकत में बदलने के लिए साम दाम दंड भेद के साथ मैदान में है। इसके लिए पार्टी हर एक कदम फूक फूक कर भी रखती हुई नजर आ रही है। 2019 वाला ही फॉर्मूला एक बार फिर से अपनाने जा रही है। BJP ने अपने लिए 370 और एनडीए के लिए अब की बार 400 का पार का लक्ष्य हासिल करने के लिए अपने 104 विजयी सांसदों को दोबारा टिकट नहीं दिया, मतलब 100 से ज्यादा सांसदों को चुनावी मैदान से बाहर कर दिया है। वहीं 2014 और 2019 की तरह ही इस बार भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चुनाव के लिए पार्टी के प्रचार अभियान की शुरुआत उत्तर प्रदेश के मेरठ से कर रहे हैं। मेरठ से इस बार BJP ने टीवी के राम यानी कि अरुण गोविल को चुनावी मैदान में उतारा है। अभी हाल ही में जो भाजपा ने लिस्ट जारी की थी उसमें इनका नाम था। अरुण गोविल ने इस सीट पर लगातार तीन जीत दर्ज कर हैट्रिक बनाने वाले राजेंद्र अग्रवाल की जगह ली है। आखिर मेरठ से क्या है BJP का कनेक्शन, ये जानना जरूरी है। BJP ने मेरठ से अपना उम्मीदवार चेहरा तो बदल दिया, लेकिन इस शहर से चुनाव अभियान के आगाज की परंपरा नहीं बदली है। सबसे पहले 2014 चुनाव के लिए नरेंद्र मोदी ने 2 फरवरी को अपने अभियान की शुरुआत मेरठ की रैली से की थी। फिर 2019 लोकसभा चुनाव से पहले 28 मार्च को pmmodi की पहली रैली मेरठ में ही हुई थी। अब 2024 चुनाव के लिए 30 मार्च को उनकी पहली रैली मेरठ में होने जा रही है। अब ऐसे में 2017 और 2022 यूपी विधानसभा चुनाव के लिए भी नरेंद्र मोदी की पहली चुनावी रैली मेरठ में ही आयोजित की गई थी। चाहे लोकसभा हो या विधानसभा चुनाव, मेरठ से अभियान की शुरुआत करना BJP शुभ मानती है। BJP का मानना है कि शुरुआत में मेरठ से मिली मजबूती का असर यूपी के दूसरे कोने पूर्वांचल तक होता है। टिकट काटने में BJP की सेंचुरी, जी हां, हर बार मेरठ से ही चुनाव अभियान की शुरुआत करना और प्रचंड जीत हासिल कर लेना, BJP ऐसे भ्रम में बिल्कुल नहीं दिख रही है। इस बार भी BJP का सबसे ज्यादा फोकस विनिंग कैंडिडेट को चुनावी मैदान में उतारने पर है। 370 सीटें जीतने का लक्ष्य बड़ा है, इसके लिए एक एक सही उम्मीदवार का चयन भी बहुत ज्यादा जरूरी है और बड़ा फैक्टर है। 2019 लोकसभा चुनाव में BJP के 303 उम्मीदवार जीतकर संसद में पहुंचे थे। इसमें से अभी तक इसे चार सांसदों का टिकट कट चुका है, जिनमें से मोदी सरकार के 10 केंद्रीय मंत्री भी शामिल हैं।
2019 चुनाव से पहले भी बीजेपी ने अपने दो सौ बयासी सांसदों में से 119 के टिकट काटे थे, यानी करीब बयालीस फीसदी सांसदों को दोबारा टिकट नहीं मिला था। इस बार बीजेपी करीब 450 सीटों पर चुनाव लड़ने जा रही है। इनमें से करीब नब्बे फीसदी यानी कि 402 सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान किया जा चुका है। अब सबसे बड़ा सवाल कि आखिर सांसदों के टिकट कौन से हैं वो जिनके काटे गए हैं। बीजेपी ने अभी तक करीब चौंतीस फीसदी सिटिंग सांसदों के टिकट काट दिए हैं। इन बड़े सांसदों में वरुण गांधी, प्रज्ञा ठाकुर, रमेश बिधूड़ी, दर्शना जरदोश, रमेश पोखरियाल निशंक, प्रताप सिम्हा, जनरल वी के सिंह, अनंत हेगड़े, अश्विनी चौबे, हर्षवर्धन, गौतम गंभीर जैसे बड़े नाम हैं। गाजियाबाद से जनरल वीके सिंह की जगह अतुल गर्ग को टिकट मिला है। वीके सिंह ने बढ़ती उम्र का हवाला देते हुए खुद चुनाव लड़ने से इनकार किया था। वहीं पीलीभीत से वरुण गांधी ने काफी समय से अपनी ही पार्टी और सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल रखा था। इस बार उनकी जगह जितिन प्रसाद को उम्मीदवार बनाया गया है। बरेली से आठ बार के सांसद संतोष गंगवार का टिकट कट गया है। बढ़ती उम्र का हवाला दिया गया। उनकी जगह छत्रपाल सिंह गंगवार को चुनावी मैदान में उतारा गया। भोपाल से सांसद प्रज्ञा ठाकुर को टिकट नहीं मिला। विवादित बयानों की वजह से अक्सर सुर्खियों में रहने वाली प्रज्ञा ठाकुर की जगह आलोक शर्मा मैदान में है। उत्तर कन्नड़ से छह बार के सांसद अनंत हेगड़े चुनाव नहीं लड़ेंगे। हेगड़े बार बार विवादित बयान देकर सुर्खियों में रहे। उनकी जगह विश्वेश्वर हेगड़े लड़ेंगे। गुना सीट से सांसद केपी यादव की जगह ज्योतिरादित्य सिंधिया को बीजेपी ने उम्मीदवार बनाया है। एक तिहाई सिटिंग एमपी बदल देने के पीछे आखिर भाजपा की रणनीति क्या है जो ही सही साबित होती है। देखिए, बीजेपी हमेशा चुनाव में ऐसा करती आई है, पहली बार नहीं है। गुजरात विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने अपने सारा मंत्रिमंडल और यहां तक कि मुख्यमंत्री चेहरा भी बदल दिया था और नतीजा था कि बीजेपी को पहले से भी बड़ी जीत मिली। ऐसा कई राज्य विधानसभा चुनाव में हुआ है। बीजेपी हमेशा ही नए चेहरे लेकर आती है। खास बात यह है कि ये नए चेहरे ज्यादा युवा होते हैं। एक दशक से देखने को मिला है कि बीजेपी को इस रणनीति का फायदा भी मिला है। 2024 में भी बीजेपी यही रणनीति अपना रही है। इससे कहीं से कहीं पार्टी को नुकसान होने की उम्मीद है नहीं। चुनावी मैदान में कितने केंद्रीय मंत्री और मुख्यमंत्री, अभी बीजेपी कम से कम 30 से 40 उम्मीदवारों के नाम और घोषित करेगी। तो माना जा रहा है कि इसके अलावा भी कई मौजूदा सांसदों के टिकट कट सकते हैं। जैसे अभी तक विवादास्पद सांसद बृजभूषण शरण सिंह की उम्मीदवारी पर फैसला नहीं आया है। हालांकि अब तक 104 टिकट कटने के बावजूद बीजेपी के पास चुनाव लड़ने वाले बड़े नेताओं की कमी है नहीं। सात केंद्रीय मंत्री, तीन केंद्रीय राज्य मंत्री, सात पूर्व मुख्यमंत्री को पार्टी ने टिकट दिया है। सात केंद्रीय मंत्री में पीयूष गोयल हो गए, धर्मेंद्र प्रधान हो गए, सर्बानंद सोनोवाल हो गए, ज्योतिरादित्य सिंधिया हो गए, मनसुख मंडाविया हो गए, भूपेंद्र यादव हो गए, पुरुषोत्तम रूपाला हो गए। तीन केंद्रीय राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर हो गए, वी मुरलीधरन हो गए, एल मुरुगन हो गए। सात पूर्व मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी हो गए, राजनाथ सिंह हो गए, शिवराज सिंह चौहान हो गए, बासवराज बोम्मई हो गए, सर्बानंद सोनोवाल हो गए, अर्जुन मुंडा हो गए और त्रिवेंद्र सिंह रावत हो गए। अब बीजेपी का टारगेट क्या है? 2024 चुनाव में बीजेपी के तीन मुख्य टारगेट हैं। एक, पचास फीसदी से ज्यादा वोट शेयर हासिल करना, स्ट्राइक रेट बढ़ाकर अस्सी फीसदी तक करना और एनडीए को 400 से ज्यादा सीटें हासिल कराना है। कांग्रेस की तैयारी कैसी है?
अभी तक हम बीजेपी की बात कर रहे थे, एनडीए की बात कर रहे थे। बीजेपी ने अब तक अपनी छह लिस्ट में 402 उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर दिया। वहीं कांग्रेस की ओर से भी चार लिस्ट जारी की जा चुकी है। करीब 280 सीटों पर चुनाव लड़ने की योजना बन रही है। इनमें से एक सौ तिरानवे सीटों पर उम्मीदवारों के नाम सामने आ चुके हैं। वाराणसी से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ अजय राय को कांग्रेस ने टिकट दिया। पूर्व केंद्रीय मंत्री पी चिदम्बरम के बेटे कार्ति चिदम्बरम को तमिलनाडु की शिवगंगा से चुनाव मैदान में उतारा है। हालांकि गांधी परिवार की पारंपरिक सीट अमेठी और रायबरेली से उम्मीदवार की घोषणा नहीं हुई है। इस पर अभी सस्पेंस बना हुआ है। बीजेपी ने रायबरेली सीट पर अपने उम्मीदवार का ऐलान नहीं किया। अब की बार 400 पार का लक्ष्य तय कर लिया गया। इस बड़े लक्ष्य का मुकाबला इसलिए भी रोमांचक होता नजर आ रहा है क्योंकि पिछले प्रदर्शन के आधार पर विपक्षी खेमा भाजपा के लिए जिन राज्यों को आपदा बता रहा है, भाजपा के रणनीतिकार वहीं सीटें बढ़ाए जाने की गुंजाइश को अवसर के रूप में देख रहे हैं। नई संभावनाओं वाले राज्यों में जिस तरह के राजनीतिक और सामाजिक समीकरण बिठाने की कोशिश हो रही है, उनके भरोसे भाजपा के रणनीतिकारों का मानना है कि उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, ओडिशा, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु में पार्टी इस बार बेहतर प्रदर्शन कर सकती है। केरल में भी नए समीकरणों के साथ भाजपा आजादी के बाद पहली बार खाता खोलने की उम्मीद कर रही है। देखिए, उत्तर प्रदेश में इकहत्तर अकेले और दो सहयोगियों के साथ तिहत्तर सीटें जीतकर भाजपा ने 2014 में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया। 2019 में सपा बसपा गठबंधन के बावजूद भाजपा सहयोगी अपना दल एस के साथ चौसठ सीटें जीतने में सफल रही थी। यहां उसकी नौ सीटें कम हो गई, जिन्हें बढ़ाने के जतन अभी भी किए जा रहे हैं। दरअसल यूपी में पिछहत्तर पार की उम्मीद इस बार बसपा ने एकला चलो का नारा दिया है। 2017 में कांग्रेस और सपा का गठबंधन देख चुकी भाजपा इस बार भी इस गठजोड़ को कोई चुनौती मानकर नहीं चल रही। वहीं जयंत चौधरी और ओम प्रकाश राजभर के साथ आने से पश्चिम और पूर्वी उत्तर प्रदेश में कई सीटों के समीकरण भाजपा अपने पक्ष में मजबूत होते देख रही है। भाजपा के रणनीतिकार सहयोगियों के साथ इस बार पचहत्तर का आंकड़ा पार करने की उम्मीद कर रहे हैं। इस तरह से पश्चिम बंगाल में भाजपा इस बार 10 से 15 अधिक सीटें जीतने की उम्मीद लगाए हुए है। ममता बनर्जी के विपक्षी गठबंधन से बाहर होकर सभी बयालीस सीटों पर उम्मीदवार खड़े करने से साफ हो गया है कि इस बार भी मुख्य मुकाबला भाजपा और तृणमूल कांग्रेस के बीच होगा। अगर माकपा और कांग्रेस का गठबंधन पिछली बार की तरह बना तो कुछ सीटों पर मुकाबला त्रिकोणीय हो सकता है, लेकिन संदेश खाली की घटना के बाद भाजपा के आक्रामक तेवर से तृणमूल कांग्रेस के खिलाफ माकपा और कांग्रेस के लिए ज्यादा जमीन पैर जमाने के लिए नहीं छोड़ी हुई है। यही पिछली बार भाजपा को 18, तृणमूल कांग्रेस को 22 सीटें मिली थी। वहीं कांग्रेस को दो सीटों पर ही संतोष करना पड़ा था। भाजपा पहले यहां 33 सीटों पर मजबूती से लड़ने और उनमें 25 से ज्यादा सीटें जीतने की रणनीति पर काम कर रही थी, लेकिन संदेश खाली की घटना और शाहजहां शेख के सीबीआई की हिरासत में आने के बाद बदलते माहौल को देखते हुए पार्टी ने एक वरिष्ठ रणनीतिकार का मानना है कि इस बार भाजपा अगर बत्तीस से तैंतीस सीटें भी जीत ले तो आश्चर्य नहीं होना चाहिए। चुनाव से जुड़ी और हर छोटी जो अपडेट है वो लगातार हम आपको दे रहे हैं। दरअसल ओडिशा में भले ही सीट बंटवारे को लेकर खींचतान जारी हो, लेकिन भाजपा के एक वरिष्ठ नेता ने साफ कर दिया है किसी न किसी रूप में बीच और भाजपा का साथ आना तय है। लोकसभा की इक्कीस सीटों वाले ओडिशा में भाजपा के पास अभी आठ, बीजद के पास बारह और कांग्रेस के पास एक सीट है। अगर बीजद और भाजपा साथ मिलकर चुनाव लड़ते हैं तो सभी इक्कीस सीटें राज्य के खाते में आ सकती है। ऐसा ही तेलंगाना का भी हाल है। बीआरएस का ढलान लगातार हो रहा है। तेलंगाना विधानसभा चुनाव में हार के बाद बीआरएस का ग्राफ तेजी से गिर रहा है और मुख्य मुकाबला भाजपा और कांग्रेस के बीच होने की उम्मीद है। बीआरएस के दो सांसद भाजपा में आ चुके हैं और पार्टी ने उन्हें टिकट भी दिया। खबरों की माने तो बीआरएस के चार पांच और सांसद संपर्क में हैं, वहीं पार्टी में शामिल होना चाहते हैं, लेकिन भाजपा ने पार्टी के पुराने नेताओं में नाराजगी के डर से उन्हें चुनाव के पहले शामिल करने से इनकार कर दिया है। तो ये पूरा रणनीति जो है वो कहीं ना कहीं तैयार नजर आ रही है। आंध्र प्रदेश में भी इस तरह के हालात नजर आ रहे हैं। इसके अलावा दूसरे और राज्यों की हम बात करें, तमिलनाडु में, तो तमिलनाडु में मोदी ने कहीं ना कहीं तार जोड़े हैं आंध्र प्रदेश की तरह। भाजपा 2019 में तमिलनाडु और केरल में भी खाता खोलने में विफल रही थी। तमिलनाडु में उनतालीस और अड़तीस सीटें द्रमुक और कांग्रेस के साथ उनके सहयोगियों को मिली थी, जबकि 2014 में उल्टा परिणाम आया था। तो यहाँ पर भी कहीं ना कहीं सीटों के बंटवारे को लेकर, सीटें आगे पीछे करने को लेकर तमाम दावपेच खेलने की पूरी तैयारी यहाँ पर भाजपा ने कर ली है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण यह है कि क्या केरल में ताकत बनकर उभर पाएगी भाजपा। देखिए, यहाँ अगर हम बात करें हिंदी भाषी प्रदेशों का तो भाजपा के लिए थोड़ा सा आसान है, लेकिन दक्षिण थोड़ा सा मुश्किल भाजपा के लिए होता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन 400 पार का नारा दिया है तो फिर साम दाम दंड भेद के साथ कैसे भी करके आपको तैयारी तो करनी पड़ेगी अगर 400 प्लस सीटें चाहिए। अब देखना है कि क्या वाकई 400 पार का सपना भाजपा का पूरा हो पाता है या फिर जो इंडिया गठबंधन है वो पूरी तरह से सेंधमारी एनडीए के अंदर करके दम लेगा। भारत एट नाइन में आज के लिए इतना ही। कल फिर लौटेंगे, किसी और मुद्दे पर बात करेंगे। धन्यवाद।